यह सब इसी लेवा कि मैंने फॉरेवर के स्टार्टिंग के फेज में लोगों की बात नहीं मानकर अपने अप्लाइन की बात मानी मैंने उसकी बात मानी जिस परसन में वो इस बिजनस में लाया मैंने उस परसन से डेली बात किया आप मैंसे कई लोग क्या करते हैं बिजनस सबसे बड़ा साथी सबसे बड़ा सहारा मैं आपको इस business का सबसे important point बता रहा हूं अगर आप इस business के अंदर गिरोगे तो आप तभी गिरोगे जब आप इस point को follow नहीं करें और वह point है applying से connectivity यह point सुनने में ना बहुत असान लगता है रहे अपलाइन से क्या बात करेंगे डेली क्या बात करेंगे अच्छा अगर गल्फरेंड हो तो डेली दो गंदा बात करेंगे तब तो अराम से टाइम पास हो जाता है अपलाइन से क्या बात करेंगे बहुत बात करने के लिए अपलाइन से अपनी जर नोट कर लो कि एक लड़का आया तो अंकेत अगरवाल नाम का बात भोली थी कि एक भी दिन ऐसा ना जाए जिस दिन आपके अपने अपलाइन से बात ना हो अपलाइन का मतलब होता है जिस परसन ने आपको इस बिजनस लेलाए अगर श्रीप एक यह पॉइंट आपने फॉलो पढ़ाई नहीं किये पढ़ाई ही नहीं किये 26 मार्च को मैंने फॉरेवर के अंदर अपनी बिलिंग कंप्लीट की थी 2021 में उस दिन के बाद से मैंने बुक को भी छुआ ही नहीं है मैं आपको मोटिवेट नहीं कर रहा हूं कि आप मत छुओ बढ़ा रहा हूं कि हम कोई बह कुछना मैं मैं क고ं से बात करना बैट लू अपने अपलाइन के साथ बोलना कि सथ मेरे घर में ये प्राब्लम में मेरे पापा कर पंद्रा लाक रुपया का लोन दो साल के अंदर फॉरेवर से कैसे सॉल्व कर सकता हूं पूछो अपने अप्लाइन से हेलो मैं बात करूं वहाए तक्या सकता है डॉट कमा अतना क्यों कि वह द्यूसरों की बात सुनता है वह मैं राध में तो से रेखता है वही रील्स के जगा अगर आप लाइन से बात कर लोगे बैठ के आधा अगटा लर्निंग कर लोगे तो शायद आपका ग्रोथ नहीं यहां से वहाँ हो जाए इस बिजनस चेंदर अगर सबसे पहले कुछ सीखना है ना वो सेको छेल्फ मैणेजमेंट अपने आपको कैसे मैनेज करना है चाहे इस मिटिंग में सूपरवाइजर बैठा ओ अगर आपका बिजनस, में कुछ उपर नीचे है न तो इसका मतलब है कि आप अपने आपको अच्छी टीम कब बनाओं कि तो आप खुद अच्छे होगे बोलो घलत बोल रहा हों कि सही बोल रहा हो एक अच्छा captain ही तो भी टीम को guide कर पाएगा अब captain कुछ performing नहीं कर पा रहा है तो तुटीम कैसे guide होगी या आप कैसे guide होगी दुगो मैं आपको एक बात दिल से बोलूगा कसं ठाके बताऊंगा आपना नसीब बाले हो इसलिए आज आज आप इस मीटिंग में बैटे हो आप नसीब बाले हो सायद आपने जिंदगी में कुछ अच्छे करम किये हैं तभी आज आप इस मीटिंग में हो वारा पाचीवर्स क्लपता पाट हो अब यह आपकी मैनत है आपका लगन है कि आप कितना आगे बढ़ते हो कुछ लोग यहां पर होंगे फॉरेवर जॉइन कर लिए बस हो गया डेली मीटिंग देख रहे हैं बस ऐसा नहीं होता है पूछो अपने अप्लाइन से बात करो सर मेरी यह क्या सही है सर मैं कैसे आगे ब आप प्रोपर नहीं है कि अवाज प्रोपर आ रहीजा आप लोगों के डिंग कई लोग पत आपको क्या कि ऑ बार आपके दुर्म मेरे पैसा है को लिखक के बता रहा हूं ऑसथे आपके पास चल के आएंगे जब भाग Alma के पीछ ए forever में सही में पैसे कमाना है, forever में सही में इजद्वच चाहिए, forever में सही में achievement करनी है तो आपका Real Achievement, आपका Level है, focus करो Levels पे, आज आप Novas पे ओ, focus करो AS पे, आप AS हो, focus करो supervisor पे, आप fiber wiser हो, focus करो AM पे, मैंने जब से, में आपको बता हा रहा हा हूं, सेप्टेंबर की बात है सेप्टेंबर 2021 की मैंने ना मतलब सुरुस में मैंने कुछ पैसे कमाए फॉरेवर से मैं डिस्ट्रैक्ट हो गया था मैंने सेप्टेंबर 2021 से ना फोकस करना स्टार्ट किया नहीं अंकित तेरो को लेवल करना है दिन राज दिमाग में कुछ नहीं रख खराब दोस्तियारी छोड़ दी आप में से कई लोग ऐसे होगा जिनकी दोस्तियारी होगी वो दिन बर घूमते होंगे चलो मेला लगा है घूम के आते हैं कोई दिक्कत नहीं है फेस्टिवल का सीजन है घूमो घूमने के लिए मना नहीं है लेकिन अपने काम को देखते वे घूमो मैं को पता है यहां पर बहुत सारी हाउस वाइफ होंगी आप लोगो को बहुत सारे काम होते होंगी आपके हस्बेंड है आपका घर समालना है सब कुछ ठीक है यही तो बि परसनल लाइफ को और अपनी बिजनस लाइफ को अलग-अलग रखते हैं आपके लाइफ में क्या हो रहा है ना उसका इंपक्ट फॉरेवर में नहीं पढ़ना चाहिए और आपके बिजनस में क्या हो रहा है उसका इंपक्ट आपके घर में नहीं पढ़ना चाहिए क्लियर ह समझ में आ रहा है क्या बोल रहों अपनी लाइफ को सेपरेट रखना सीखो अपने आपको पॉजिटिव रखो आप में से कई लोग यह सोचते हैं आपसे होगा आपसे नहीं होगा भाई क्या लगता है आपको जब मैं 18 साल का एक लड़का फेलियर क्या था मेरे पास कुछ न कभी नहीं कि नेवर एवर बट क्यों हो पाया मैंने आपने अपर विश्वास किया मैंने इस जर्णी पर विश्वास कि आप में से कई लोग एक मेना होता नहीं है जल्दी पैसा कमाना जिंदगी में कि स्कैम है आप मेरी बात लिख के रख ले जहां भी आपको लोग बोल रहना जल्दी पैसा कमा लो तुरंद पैसा आ जाएगा बन जाओगे अमीर वो स्कैम है अगर जल्दी पैसा कमाना इतना आशान होता तो मैं आपको दो हजार चौबीस की इंडिया का अनिम्प्लॉइमेंट रेट बताऊं इंडिया में हर तीन में से एक युवा वेरोजगार है यह मैं नहीं बोल रहा हूं यह गवर्मेंट रिपोर्ट है और पता है आपको जो उसका रेश्यू है उसमें 29.1 परसेंट लोग ग्रेजुएट ह ग्रेजुएशन जिनके पास डिग्री यह न वह निम्प्ला पता है क्यों उनके पास एक अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं है उनके पास एक अच्छा गाइडेंस नहीं है आज मैं आपको गाइड कर रहा हूं फ्री में इस मीटिंग को कोई पैसा लगा आपको आपने कुछ प्ram पे ठीटफॉर्म पर डिकत आएगी मैं 100 बार बोल रहा हूं दिकत आएगी दिकत कैसे आएगी कभी कॉल आएगे यॉथ दिन पर क्या करता रहता है, फोन में लगा रहता है, हस्बेंड बोलेंगे क्या करते रहती है, किस से बात करते रहती है, दिक्कत आएगी, प्रॉब्लम आएगी, बट हमें डटे रहना है, हमें लगे रहना है, हमें सीखते रहना है, हमें टाइम वेश्ट नहीं करना है, आप नहीं लिखता है ना उसके सपने कभी पूरे नहीं होते हैं मैं आप कोई बात लिख के दे रहा हूँ और अगर आप मेरे से 3-4 टिप अगर लाश्क में लेना चाहो तो सबसे बहरे टिप तो मेरी वही है अपलाइन से कनेक्टिविटी बहुत जादा दूसरी चीज अपने प्रसनल लाइफ को और फॉरेवर को अलग अलग रखो समय निकालना पड़े का चाहे पूजा हो चाहे कुछ भी हो घर में शादी हो कुछ भी हो समय निकालो समय निकालोगे तब ही कुछ होगा तिसरी इंपॉटंट सीज आपने इस काम को क्यों स्टार्ट किया था वो रीजन बहुत जरूरी है क्यों इसकाम को क्या दिगकत थी लाइफ में क्या कुछ करना था डिककत किया है लोग जैसे बड़े होते हैं जैसे समय गुजरते हैं लोग अपना रीजन भूल जाते हैं पहले हमारा सपना होता हम डॉक्टर बनेंगे हम इंजिनियर बनेंगे जब हम देखते हैं हमारे एक्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ हम सोचते छोड़ोना यार जॉब कर लेगी बट आज फॉरेबर हर एक इंसान को एक्वल और पॉर्ट अप्लाइन प्लाइन देख उसको फॉलो करना है कंसिस्टेंसी के साथ काम करना है पेशेंस नहीं हारना है क्यों नहीं कर पाऊगे आप इस मिटिंग में बैठे हो ना तो आप एवर करने के लिए बैठे हो और आपसे फॉरेवर होगा डेफिनेटली होगा चौथी चीज अ मैं आप लोग से request करूंगा और आप लोग खुद भी मत बोलो और अपने टीन के अंदर भी सिखाओ अपने parents को सिखाओ अगर वो कुछ बुला बोलते अपने मुझ से कभी भी अपने बारे में या अपने लिए अपनी family के बारे में कभी भी बुरा मत बोला करो कि मेरे से नही सारा atmosphere है ना यह positive भी नेगेटिव भी है आप नेगेटिव बोलोगे आपके साथ नेगेटिव होगा आप पॉजिटिव बोलोगे आपके साथ पॉजिटिव होगा यह एक law है law of attraction बोलते हैं इस law को बहुत लोग नहीं जानते हैं इसके बारे में कभी मेरे को time मिलेगा मैं आ सिंपल चीज़े को आप फॉलो करोगे ना आप बहुत कुछ कर सकते हैं लर्निंग बहुत जरूरी है डेली अपने अप्लाइन से मांगो वीडियो कि सर मैं इस बिजनस के अंदर और इंप्रूफ कैसे कर सकती हूं सर मेरे को वीडियो भेजिए सर मेरे को learning करना है कि हो सकता ह है कि आपकी लर्निंग ना आपको आज काम ना है लेकिन वह एक दिन काम आएगी ज़रूर काम आएगी मैं आपको यह बात लिख के दे सकता हूं और फिर से एक बात बोलूँगा फॉरेवर के अंदर फोकस करो अपने लेवल्स को देखो कि सर आज जाना मीटिंग में बोलो सर मेरे को लेवल करना है मेरे को लेवल करना है मेरे को लेवल करना है और मैं करूंगा सर मेरे को बताओ सर लेवल कैसे होता है सर मेरे को अपने लेवल करना है सर मेरे को भी वह पीन चाहिए मैंगर का गोल्ड पीन चाहिए सर मेरे को आगे बढ़ना है आपका जुनूदना आ आपको आगे बढ़ाएगा आपकी कनेक्टिविटी तो आपके अप्लाइन के पास बहुत लोग है लेकिन आपके पास तो एक यह प्लाइन है तो आपको जाना पड़ेगा उनको बोलना पड़ेगा समझे डों क्या बोल रहोँ बहुत ईजी है यार मतलब फॉलेवर सीजी कुछ है यह नहीं बस उनके लिए जो इन बातों को फॉलो करें अभी मैं इस मीटिंगम बताया अब कई लोग नहीं सुन रहे होंगे कई लोग फैंक होगें लेकिन कई लोग सुनुन रहे होंगे और ज हमको लेवल करना है लेवल करना है हमको हम करेंगे हम फॉरेवर के लिए बने हैं अगर अगरवाल अपना लेवल कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं मैं भी कर सकती हूं कई सारी हाउस वाइफ है जो आज लाकों रुपय कमा रही है जिनके हस्बेंड ने मना किया तो आप भी कर स वक्त्य हो हमेशा अपने लिए पॉजिटिव बोलना है और आपके अंदर दम है अगर आप इस मीटिंग में आई हो तो आपके अंदर दम है अगर आप मेरे को अभी तक सुन रहे हो तो मैं आपको लिख के दे रहा हूं कि आपका लेवल होगा बस अपने मुझे को मीटिंग में किसी को मत देखो आप और मैं हूँ बस इस मीटिंग में और आप बोलो अपने आपको कि मेरे को लेवल करना है और मैं करूंगा लेवल चाहें मेरे को जितनी प्राब्लम आए कुछ भी हो जाए घर वाले मना करें कभी अपने ओपर डाउट हो कोई विक्कत नह हो तो आप पीछे लाइन में कड़ा हो के ना मिलो आप स्टेज में मिलो और आप कि आपकी लेक तालिया बजा रही हो यह होना चाहिए अपने अंदर, बड़ा सोचों के तो बड़ा मिलेगा, छोटी सोचों के तो कुछ नहीं मिलेगा, अपने ग्रूप में भर दो, अपने अप्लाइम को लिख दो, सर मेरे को लेवल करना और मैं करके रहूंगा, और मैं करके रहूंगी, लिख दो, उनको भी द स्वास करो अपने अप्लाइन से बिलीफ करो और बस काम करते बचलो और फिर कभी जब मेरे का मिटिंग लेने का मौका